नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपके अपने YouTube channel में। साथियों, एक बार फिर आपके लिए लेकर आया हूं एक बहुत बड़ी अपडेट और एक बहुत बड़ी जानकारी जो कि आप सभी ने सुनी ही होगी, और अगर नहीं सुनी है तो आज आप हमारे वीडियो के माध्यम से सुन लीजिए। साथियों, जो कि जैसा कि आप सभी को पता है कि किसान बंधुओं की जो कि समग्र आईडी से खसरा लिंक की प्रक्रिया और खसरे से adhar link की प्रक्रिया करवाना अति महत्वपूर्ण एवं अनिवार्य कर दिया है। अगर आप भी किसान हैं और अगर आपको भी शासन की किसी भी योजना की राशि प्राप्त होती है तो आपको भी वो करवाना अनिवार्य है। सो साथियों, ये जानकारी अपन आगे वीडियो में अच्छे से समझेंगे। सो हाँ साथियों, आपको वीडियो में बने रहना अंत तक हमारे साथ, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करते हुए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको हर नई नई अपडेट, नई नई योजना, नई नई स्कीम्स के बारे में वीडियो डालता रहता हूं, जिससे आप रूबरू हो सकेंगे। सो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सब्सक्राइब करने का कोई भी पैसा नहीं लगता है। सो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो सर्वप्रथम आप देख सकते हो कि आपको अगर किसान बंधु है तो आपको सर्वप्रथम आपकी सब ekyc यानी कि आपके खसरे से, आपकी ज़मीन से समग्र से लिंक करवाना अनिवार्य है। अब वो लिंक कैसे करेंगे वो भी मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा। और दूसरी बात, आपको आपके खसरे, आपकी ज़मीन, जितने भी आपके खसरे हैं उनको adhar से लिंक भी करना अनिवार्य है। अब वो कहाँ से होगा, वो किससे होगा, उसमें क्या-क्या दस्तावेज लगने वाले। सर्वप्रथम अपन kyc की बात कर लेते हैं। साथियों, आपको kyc में यानी कि जो समग्र से आपका खसरा लिंक है उसमें आपको दस्तावेज के रूप में आपका स्वयं का, जिसका नाम से भूमि है, आधार कार्ड, वोटर आईडी, समग्र आईडी और बही पासबुक, यानी कि आपके जो भी जमीन से संबंधित पासबुक है वो, और मोबाइल साथ लेकर आपके नज़दीकी ग्राहक सेवा केंद्र, MP online, CSC centre, common service centre पर जाकर आपकी ये प्रक्रिया पूर्ण करवानी है। और दूसरी जो कि आपकी खसरे से adhar link की सुविधा भी, इसमें आपको सिर्फ आधार कार्ड चाहिएगा और वही पासबुक चाहिएगा, ये लेकर और मोबाइल साथ में ध्यान रहे इस जानकारी में और इस प्रोसेस से गुजरने के लिए आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक होना अनिवार्य है, अन्यथा आपकी kyc यानी आपका जो खसरा है वो आधार से लिंक नहीं हो सकेगा। सो आपको ध्यान पहले जांच लें कि आपका निश्चित ही आपका मोबाइल नंबर आधार कार्ड से जुड़ा हो। ये दस्तावेज लेकर आपको आपके सीएससी सेंटर एमपी ऑनलाइन के नज़दीकी सेवा केंद्र पर जाकर वहां पर आपको ये प्रक्रिया पूर्ण करनी है। और आप चाहते हो कि हम खुद से कैसे करें या क्या हम कर सकते हैं, तो मेरे को वीडियो में ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें, तो उसके लिए मैं आपको अलग से वीडियो बना कर लाऊंगा जहां से आप प्रक्रिया को पूर्ण कर सकते हैं। सो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। आज के वीडियो में फिलहाल इतना ही।